हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है ReshmasTastyFood चैनल में। और आज हम बनाने वाले हैं व्रत के मोदक। चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। व्रत के मोदक के लिए आप खोए के भी मोदक खा सकते हो, लेकिन खोए में मार्केट वाले मैदा भी मिक्स होता है। तो यहाँ पर घर पर मैं सामा चावल और सबुदाणा से बना रही हूँ मोदक। तो मैंने वन थर्ड कप इतना सामा चावल यानी कि वरई ली है। आप अगर एक वाटी इतनी चावल लेते हो तो आधी वाटी इतना सबुदाणा आपको डालना है और इन दोनों को हमें अच्छे से गर्म करना है। गर्म करने के बाद इन्हें थोड़ा सा ठंडा होने के लिए भी रख देना है। मोदक की ढेर सारी रेसिपीज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब इसे हमें हल्का सा ठंडा होने तक ऐसे ही रखना है। तो मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब यहाँ पर हम एक लेते हैं छन्नी और एक प्लेट लेते हैं, क्योंकि हमें बनाना है स्टफिंग। तो छन्नी से हम ग्रेट करेंगे नारियल। तो मैंने सूखा नारियल लिया है। मुझे फ्रेश नारियल से ज़्यादा सूखे नारियल के मोदक पसंद है। काजू थोड़े से कट किए हैं मैंने, बादाम कट किए, नारियल ग्रेट करके लिया है और यहाँ पर मैंने मुनक्के भी लिए। अगर आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद है तो यहाँ पर आप स्किप भी कर सकते हो, सिर्फ आप गुड़ और नारियल का भी स्टफिंग बना सकते हो। दो टीस्पून टेबल स्पून इतना यहाँ पर मैंने भुनी हुई मूंगफली की पाउडर यानी कि शेंगदाना गुड़ भी लिया है, क्योंकि सिर्फ गुड़ और जागरी के साथ अगर थोड़ा सा कुछ स्टफिंग में हो तो ज़्यादा टेस्टी लगेगा। जैसे कि अगर ये बिना व्रत के होते तो हम थोड़ी सी सूजी भी डालते हैं। और यहाँ पर मैंने गुड़ लिया है। तो जितना हमने नारियल लिया है ग्रेट करके उससे थोड़ा सा ज़्यादा गुड़ लेना है। ये हल्का सा गर्म है, अब इसे हम मिक्सी में पीसेंगे। इसे बहुत फाइन पीसना है, इसकी पाउडर बनानी है। तो चलिए इसकी पाउडर बनाते हैं। पाउडर बनाने के बाद ये पाउडर मैंने बाउल में निकालने के लिए एक बाउल निकाला है, क्योंकि इसका हमें आटा गूंदना है। यहाँ पर मैं व्रत के दिन नहीं बना रही हूँ, इसलिए मैंने रेगुलर नमक डाला है। अगर आप व्रत के दिन खा रहे हो तो यहाँ पर आप व्रत का नमक डालिएगा और इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका आटा गूंद दिएगा। आटा ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए और एकदम कम ही पानी डालकर ड्राई ड्राई भी नहीं बनाना। वैसे मैंने पहना हुआ टी शर्ट कैसा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आटा गूंदने के बाद मैंने इसे रख दिया है और तब तक हमें लेने हैं मोल्ड, जो मोदक के मोल्ड होते हैं। स्टीमर हमें लेना है। अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो आप पतीले में पानी डालकर उसके ऊपर छन्नी रखकर ढक्कन रखकर रख सकते हो। स्टीमर वाली जो प्लेट है उसे मैंने तेल लगा दिया है। ये मेरा स्टफिंग है जो मैंने मिक्स कर दिया है, क्योंकि यहाँ पर मेरा वीडियो कब बंद हुआ मुझे भी पता नहीं चला। तो मोल्ड को हमें हर बार तेल लगाना है। यहाँ पर आप घी बिल्कुल भी मत लगाइएगा, तेल ही लगाइएगा। इसे एकदम पतला पतला ही हमें बाजू से प्रेस करना है। अगर ये मोटा मोटा हो तो खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि ये जो सामा चावल है और फूलेंगे।
और स्टफिंग हमें ऐसे भर भर के प्रेस करके अच्छे से ज़्यादा से ज़्यादा भरना है, ज़्यादा गुड़ डालना है ताकि गुड़ की चाशनी मोदक के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। तो इसे इस तरह से ओपन करने के बाद हमारे मोदक बनके तैयार होते हैं। इस एंगल से उस एंगल से ऐसे करके अब तक के यहाँ पर मेरे शायद तीन मोदक बनके तैयार हैं। इस टाइम मैं नीतीश से बात कर रही थी क्योंकि अचानक से बाहर बारिश आई थी और मेरे कपड़े भी बाहर थे। बस आपको हर बार इस मोल्ड को तेल लगाना है क्योंकि ये बहुत ही स्टिकी स्टिकी ऐसा है और ये मोल्ड को भी चिपक जाता है जल्दी से। और हमेशा प्लास्टिक के मोल्ड यूज़ कीजिएगा, बहुत ही आसानी से मोदक निकलते हैं इसके। स्टीमर को मैंने अभी ऑन किया है, तो सिर्फ पाँच मिनट काफ़ी है इसे लो गैस पर रखने के लिए स्टीमर को। और जब हमारे मोदक हो जाए इस तरह से तो आपको इसे पंद्रह मिनट के लिए स्टीमर में रखना है और तब भी आपको गैस लो या फिर मीडियम पर रखना है। तो इसके ऊपर रख देना है ढक्कन और पंद्रह मिनट के बाद देखिएगा हमारे यहाँ पर व्रत के मोदक बनके तैयार है। इसे हमें ठंडा करना है, इसे लगाना है भगवान को भोग और बाद में आपको प्रसाद में इसे बांटना है। तो यहाँ पर हमारे व्रत के मोदक बनके तैयार है। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।